Hello students, so kinematics का introduction हो गया था, आज हम लोग इस chapter को एकदम basic से one by one complete करते भी आगे बढ़ेंगे हम दोनों एक दूसरे के साथ, full faith के साथ और full determination के साथ अगर एक दूसरे के cooperation में लगेंगे आपको जैसे मैंने बताया था कि ये chapter आपके physics का entry gate है, ये मालीजे आप, तो आज हम उसी में entry करने जा रहे हैं, ध्यान रखना, last chapter से related जो बाते हुई थी, उससे थोड़ा से summarize करते हैं, फिर हम आगे किताब बढ़ रहे हैं, start करते हैं, chapter की सुरुआ, ये जो भी motion के बारे में study पढ़ रहे हम लोग उसका नाम होता है विटा, kinematics, यानि kinematics क्या हुआ, physics की एक branch हो गई, जो motion के बारे में study करती है, ध्यान रखना, kinematics का मतलब ही होता है, study about motion, लेकिन motion के बारे में study करना तो है, लेकिन motion क्यों हो रहा है, इसके बारे में नहीं पढ़ना, motion क्यों होता है, बही, motion तो तब ही होगा ना, जब उस पर कोई force लग रहा हो किसी object पे, जब तक किसी object पे force नहीं लगेगा, जब तक किसी object पे torque नहीं लगेगा, तब तक motion नहीं हो सकता, लेकिन हमें उन cause को नहीं पढ़ना है, हमें केवल पढ़ना है motion के बारे में, तो cause कब पढ़ेंगे, cause पढ़ते हैं भाई साथ, force and laws of motion, यानि kinetics, that is called kinetics, तो यहां हम पढ़ते हैं, kinematics is the branch of physics which study about, study about motion, without considering the cause of motion, अचा चलो भाई, motion के बार इंपढ़े, तो motion के दौरान होती क्या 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 quantities है, motion के कारण जो भी quantities में changes आ रहे होंगे, या जो quantities motion के कारण affect हो रही होगी, उसके बारे में पढ़ना है, या उनमें जो relation develop हो रहा होगा मेरे दोस्त उनके बारे में पढ़ना, जैसे motion से क्या क्या चीज़े होती हैं, एक एक करके बात हो, motion से position change होता है, distance struggle करते हो आप, motion के कारण बेटा displacement होता है, motion के कारण, speed यहीं से निकल के आएगी, motion से ही बेटा velocity निकल के आएगी, और motion से ही मेरे दोस्त acceleration निकल के आएगी, सो देखा जाए, तो इन quantities के बारे में ही study करना है, इस kinematics के, इन quantities के बारे में, अब चलिए जड़ा एक एक करके इन में से बात करते हैं, और हमारा time start है, लेकिन ध्यान रखना, बात जब भी हम motion के बारे में करते हैं, तो हमेशा आपको क्या चाहिए दोस्त, एक frame of reference, frame of reference, अब ये क्या बला है, frame of reference क्या चीज है, भाई, जब भी आप move कर रहे होगे, तो आपके motion का कोई न कोई observe कर रहा होगा, या आप किसी ने किसी के motion को observe कर रहे होगे, तो वो जो observation होता है, उसी observation और उस object के movement का एक consideration होगे से frame of reference कहते हैं, और example, अगर मैं यहाँ पर rest पर हूँ और कोई object move कर रहा है, मेरे से दूर जा रहा है, तो उसकी जो speed होगी, उसका जो displacement होगा, उसकी velocity, उसका acceleration something different होगा, लेकिन अगर उसके साथ मैं भी move कर रहा हूँ, अब क्या होगा, अब उसकी speed अलग दिखेगी, अब उसका displacement अलग दिखेगा, अब उसकी velocity अलग हो जाएगी, कहते हैं का मतलब क्या हो रहा है, कि मेरे यानि observer के respect में अगर सारी चीज़े देखोगे, तो यह सारी situation valuable हो जाती ह और इसी को नाम दिया जाता है frame of reference, ऐसी condition में observer अपने आपको coordinate system अगर हम मानें, तो observer अपने आपको origin पर रखेगा, और जो object move कर रहा है, उसको observe कर रहा होगा, तो this is the process of frame of reference, ध्यान रखना है, frame of reference के types देखेगा है, inertial and non-inertial, अब inertial क्या होता है, इसमें ध्यान देना, लेकिन observer भी अगर motion में है, तो non-inertial, इसके अलाव मैं अभी इसमें तुछ ज़्यादा भी cleaning बताओ, तो कोई need नहीं है, लेकिन frame of reference का मतलब observer के respect में किसी की speed को देखना, watch करना ही frame of reference बन जाता है, clear, so, इसके बाद क्या start होता है, इसके बाद start होता है, सबसे पहला concept आपका displacement, so, सबसे पहली heading ना लेंगे बिटे, sorry, distance, distance क्या होता है, total path, total path length traveled by the object, suppose, आप के पास कोई एक field है, जो इस rectangle shape का है, और आप A से B, B से C, C से B, और फिर D से A पर आप देखें, तो, actually, देखा जाए, A से B तक आप जाएंगे, तो path length A से B का जो भी distance है, माल लिया जाए 10 meter, suppose, यह 7 meter है, फिर यह 10 meter, और यह suppose फिर से 7 meter है, बिटे, A से जाकर A तक आने में, आपने कितना distance नपल कर लिया, obviously, it is the path length, so 10, plus 10, 20, 20, plus 14, 34, so, देखा जाए, तो, total path length के वाल, add कर लो, बिटे, that becomes the distance, अब इस distance की अपनी कुछ खास बाते हैं, उन खास बातों को समझ लेते हैं, पहली बात है, unit होती है, इसकी, बिटे, SI unit की बात कर रहा हूं, meter, दूसरी खास बात क्या है, यह scalar quantity है, it can never be negative, it can never be negative, आप कभी भी negative निकल सकते इसको, यह बड़ी important बात कर रहा हूं, so next, अगर मैं बात भी आगे displacement को हम श्रेयर करेंगे आपसे, ध्यान दीजेगा, always, always, greater than, or equal to displacement, तो यह बात होती है, आप कर देखेंगे distance related यह बात है, total path left होता है, unit होता है, scalar होता है, यह, कहान होता है, ठीक है, लिखा जाता है बेटे, donation, जो notation इसका है, that is S, तो यह तो रही बेटा की total value of the distance, इसमें कुछ खास कहानी नहीं है बेटे, इसके तुरंत बात हम स्टार्ट करते हैं, कि distance कितने कम समय में कितना जादा travel कर रहे हो, या कितना जादा समय में कितना कम distance हो भी तरह हो, इसी relation से निकल के आता है बेटे, एक नया term that is called speed, यानि distance का time से relation जो बताएगा वो है speed आती है, एक नया term, एक नई physical quantity हमारे सामने develop होती है, चलिए start करते हैं, heading डा लेंगे बेटा जी, speed, तो speed का simple formula क्या हो गया, speed का concept क्या हो गया, total distance traveled by the object in given time of interval, तो speed कि तो यहीं बात होगी, फिर से इस बात कि समझो, speed, speed का मतलब बेटाजी, distance traveled by the object in the given time of interval, speed को बेटा मैं V से होगी रेप्रेजेंट कर रहा हूँ, distance को S से और time को T से, this is the speed, normal speed, so अगर इसकी unit की बात करा जाए, तो तुरहत आप क्या कह देंगे, unit क्या होगी बेटाजी, meter per second कैसी quantity है, because distance, scalar, time scalar तो आपिस्केलर तो आपिस्केलर ही हो, फिर अगर distance कभी negative नहीं हो सकता तो यह भी negative नहीं हो सकते, अगर हम बात, जैसे वहाँ displacement की किये थे, यहाँ velocity से इसको compare रखते हैं, बात में हम सीखें की क्या होती विलासिटी, तो यह हमेशा greater than होती है, greater or equal to the velocity, तो यह कुछ बाते हैं, जो speed से related है, ध्यान रखना है, इसमें average speed क्या होता है, instantaneous speed क्या होती है, uniform speed क्या होती है, चलिए जड़ाइटी करके बात करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे बेटे, uniform speed क्या होती है, uniform speed क्या होती है, यहाँ देखो, uniform speed का मतलब क्या हुआ, अगर same time of interval में, same distance travel किया जा रहा है, तो ऐसी speed बन जागी, uniform speed, for example, अगर बेटा जी, यहाँ पर distance है, यहाँ पर time है, एक second में suppose यह 4 मीटर गया, दूसरे second में यह 8 मीटर गया, तीसरे second में 12 गया, चौतरे second में 16 गया, आप कुछे एक बात बताओ यार, यह हर एक second में 4 मीटर जा रहा है, यानि every time of interval चाहिए, इसकी बात कर लो बेटा, चाहिए, इसकी बात कर लो चाहिए, जो भी time of interval यहाँ पर आपके सामने आ रहा है, यानि हर एक time of interval में, हर एक second में, यह exactly 4 मीटर का distance रहा है, कहने का मतलब बेटा, इसकी speed क्या है, uniform, लेकिन अगर situation यहाँ बदल जाती, यहाँ suppose 7 हो जाता, यहाँ 12 हो जाता, यहाँ 18 क्या suppose हो जाता, अब आप देखते, तो हर एक time में इसका different distance travel हो रहा है, तो हम इसे कहते है, non-uniform speed, यह बड़ी simple सी बाता है, uniform मतलब, same time of interval में, same distance, non-uniform का मतलब, same time of interval में, different distance, तो यह रही बात, अब अगली बात करते हैं, यह रही uniform speed, बात करते हैं, average speed क्या होता है, average speed, average speed, average speed का मतलब मेरे दोस्त, कुछ खास नहीं, वी average से लिखा जाता है, total distance traveled by the object, divided by total time taken, फिर से repeat करा हूँ, total distance traveled by the object, divided by total time taken, महोत ध्यान से इस बात को समझना है, यह कोई छोटी बोटी बात नहीं है, विटा नहीं, total distance upon total time taken, इस चीज़ को थोड़ा जल्दी से एक छोटे से question समझ लेते हैं, यह question रहा है, विटे, सपोज एक person है, उसे A से लेकर D तक जाना है, और जाने का पात कुछ इस तरीके का, 10 meter का distance यहाँ पर है, 15 meter का distance यहाँ पर है, और यहाँ से यहाँ तक जाने में लगा है, उसे 5 second, और यहाँ जो गया है, वो 3 meter per second की speed से गया है, यहाँ पर भी इसकी speed आप पांग सकते हैं, 5 meter per second, ले अब इस पूरे process में आप से पूछा जाए, what is the average speed, what is the average speed, तो average speed का मतलब मेरे दोस्त, total distance, यहाँ की distance भाई साब, 10, यहाँ का distance, 15, यहाँ का distance, निकालना पड़ेगा, so distance का formula भी speed से पढ़ा है, speed is equal to distance upon time, so distance is equal to speed into time, speed कितनी, 5 time कितना, 4, 5 into 4 कितना होगे मेरे दोस्त, 20, तो plus 20, divided by total time taken, यहाँ का time, 5, यहाँ का time, निकालना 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 पता तो, distance upon speed कितनी हो जाएगी भाई, distance, 15, speed, 3, पो गया फिर से 5, अब फिर यहाँ पाज दिया मेरे दोस्त, 4, answer आजाएगा, 45 divided by 14, इत this is the V average, ध्यान रखेंगे दोस्तों, कि ऐसे question को कैसे solve करना है, यह हम लोग को पता होना चाहिए, तो यह average speed हो गया, यह uniform speed हो गया, clear, instantaneous speed यह, normal अगर हमें speed कहें, किसी particular time पर, तो हम लोग कह सकते हैं बिटा, change in distance upon change in time is the normal speed, लेकिन आप से पूछा maximum time पर average जाएगा, और average आपक पता होना चाहिए, तो यह बात रहें है, यह average speed से related साही चीज़े, बात करते हैं, अगली quantity के उपर, this is called displacement, यहां से खेल आपका सुरू होना जा रहा है, so heading है आपका विटा, displacement, displacement का मतलब क्या होता विटे, सबोज आपका initial point और final point fix है, कि आपको A से B तक जाना है, so A से B तक जाने के लिए आपके पास suppose N number of paths available है, आप इस तरीके से भी जा सकते हैं, आप दूसरे तरीके से भी जा सकते हैं, like this, और आप यह तो रास्ता जो यह सामने दिखरा इस से भी जा सकते हैं, ध्यान रखेगा path आपके पास चाहिए, जितने हो, displacement क्या होता है, shortest distance between A to B either it is real or virtual, doesn't matter, repeat करना हूं, either it is real or virtual, कोई फरक नहीं पड़ता मेरे दोस्त, A से लेकर B तक की line, A से B तक की जो straight line बनेगी, that straight line creates a displacement, यह बात जरूर ध्यान देना, अगर आपके पास यह path available नहीं था, तो आपको एक straight line draw करना पड़ेगा, A से B तक को join करने के लिए लिए, and that becomes the displacement अब आप समझेगा, because it has a unique direction, initial से final की तरफ हमिसा इशारा करता है, इसलिए बेटा, कुछ चीजें इसके साथ जुड़ने वाली हैं, जरा उस पर ध्यान देना, displacement का definition, shortest distance, shortest distance between initial and final point, initial and final point, यह बहुत ध्यान देना, बेटा, दूसरी बात, चुकि एक unique direction के साथ move करता है, इसके जिए it has a vector quantity, और not only this, यह vector log को भी follow करता है, that's why यह vector quantity के form में बना है, next point, unit इसकी obviously length यह है, so length की unit meter, so SI unit इसकी बन गई बेटाजी, meter, next part, हमेशा, या तो distance के equal होगा, या उससे छोटा होगा, always less than, or equal to distance, अब आप उसमेच में आ गया होगा, क्यों है, सबसे छोटा distance यह हो सकता है, तो इकपल होगा, इसके लाव कोई भी distance होगा, तो इससे तो बड़ाई होगा, इसलिए मेरे दोस्त, यह part रहा, और अब अगली part पर ज़रा move करते हैं, आपको यह पता है, कि यह positive, negative and zero कुछ भी हो सकता है, क्योंकि यह direction देता है, अगर आगे मारे direction को तुमने positive लिया, तो पीछे वारा direction, obviously negative हो सकता है, आप a point से जाकर दोवारा a point पर घूम के आ जाते हो, displacement becomes zero, सब कह सकते हैं, it can be positive, negative or zero, any value it can adopt, it doesn't have any problem, इसको कोई टेंसल नहीं सब चीच होगा, और यह जो points आपने लिखें पेटे, this is the difference between the distance and displacement as well, Now, अब हम बात करने जाने हैं पेटे, अगले पाट के उपर, जड़ा इस से रिलेटे छोड़े से numerical की बात करते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे, Suppose you want to go from A to C, and the length of A to B is 3 meter, and the length is 4 meter, Now, what is the displacement from A to C, then you have to join A to C by a straight line, आपके सामने देख रहा है, यह 90 degree का angle form कर रहा है, So, आपको इसको पाइथर गोरस theorem से या vector law से solve करना पड़ेगा, धियान रखिएगा, vector theorem भी मैंने आपको बताया था, vector law भी बताया गया है, that is log पारिंग्राम, और उससे यह solve किया जा सकता है, आराम से, Either you can apply the पाइथर गोरस theorem, and get the answer is 5, यह बात बहुत आसान से, आप चलिए जाना दोनों बाते से करते हैं, पाइथर गोरस theorem आप लगाते हैं, पाइथर गोरस theorem क्या कहता है, बैटे है, हाइपोटेनस का square is equal to base का square plus perpendicular का square, so base का square 4 meter, and perpendicular का square, यान 3 का square becomes 16 plus 9, 25, 25, so h square is equal to 25, hence h is equal to 5, इतने meter, इसको कोई problem नहीं है, जैसे पाइथर गोरस theorem, then what about the vector law, vector law से कैसे solve करेंगे, चलिए बैट, vector law का मतलब resultant, resultant का मतलब क्या हुगा बैटे, दोनों के बीच का displacement, और उस displacement को आप सपोज S से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, S is equal to क्या हो जाएगा, A square, जैनि 3 का square, प्लस B square, 4 का square, प्लस 2, A into B into cos theta, theta becomes मेरे दोस्त 90 degree, and you know cos 90 becomes 0, तो 0 into anything becomes 0, so whole quantity will be 0, answer फिर आपके पास मेरे दोस्त वही निकल के आना है, जो उससे आया है, तो आप देख सकते हैं, कि law of diagram को यह follow करता है, या vector law को follow करता है, और किस तरीके से हमें distance निकालना है, displacement निकालना है, यह हमें पता चल जाता है, तो चलिए जड़ा आगे की तर बढ़ते हैं, यह तो हो गई displacement, अब displacement से निकलेगा मेरे दोस्त, velocity, and that's very important, so let's start with velocity, so velocity की बात करने जा रहे हैं हम सब, velocity, velocity का मतलब होता है, simple rate of change of displacement, rate of change of displacement, अगर normal की बात करें, तो भहियाद velocity को V से लिखा जाता है, और इसकी value हो जाएगी बेटे, delta S by delta T, this is the change in displacement, upon change in time, तो यह तो बन गया विटा, velocity का एक छोटा सा formula, अगर यह change बहुत minute हो, यानि बहुत small time में change किया गया हो, तो उसको हम differentiation के format में भी लिख सकते हैं, आपको यह पता है, and that becomes instantaneous velocity, तो अगर हम heating डाले, instantaneous velocity, instantaneous velocity, तो obvious सी बात है, जो velocity आपके सामने निकल के आने वाली है, वो इतने कम time के लिए होगी, बेते हैं, इतने minute time के लिए होगी, कि उसको हम zero के approachable लिख सकते हैं, यह limit delta T goes to zero, and that becomes dS by dt, यानि अब displacement को differentiate करेके भी हम लोग velocity निकाल सकते हैं यहां से, displacement को differentiate क्या answer आपके सामने है, अच्छा, यह तो बात रिवाई instantaneous की, यानि velocity at a particular instant, at a particular time, that becomes dS velocity, बात करते हैं, आपको अच्छे सबता है, total displacement upon total time, कुछ भी नहीं सोचना है, वी average, यह बनेगा total displacement upon total time taken, यह बहुत ही important है बेटा, चाहे जो रहे, आप ध्यान समझेगा इस बात तो, displacement कम जादा हो सकता है, तो उसके साथ से velocity भी लगातार change हो सकती है, इस लिए इस पर ध्यान रखीगा, total displacement upon total time से हमारी velocity निकल किया आईगी, बस इत्ती सी बात समझो, total displacement upon total time taken, becomes the average displacement, अग कुछ unique बात हैं, जो velocity के बारे में हमें जान नहीं है बेटे, एक बार उससे जान लेते हैं, फिर इस chapter को हम लोग, ये topic को यहीं पर हम लोग bind up करेंगे, सबसे पहली बात हमने क्या पढ़ा बिटे, unit इसकी obviously meter for second, obviously vector quantity, चोकि vector law को follow करता है, vector quantity, तो vector quantity होने का फाइदा क्या हुआ, बही positive हो सकता है, negative हो सकता है, या zero भी हो सकता है, अगरा point हम ने ये भी देखा, कि हमेशा speed से कम, या उसके equal होगा, less or equal to speed, या हमेशा ध्यान रखना है बिटे, और जितनी भी बाते आपने यहां पर देखी है, वो बहुत ही एहम है बिटे, इस चीज को ध्यान में रखना, dimension भी अगर आपका इससे पूछा जाए, dimension का आपने पढ़ा है, dimension Lp-1, हम लोग को बिटे, इनी सब चीजों को लेकर आगे की तरफ बढ़ना है, तो आज के लिए इतना ही बहुत रहा, एक बार दो मिनिट में कोई क्रिवीजन कर लेते हैं, क्या पढ़ा, what is kinematics, kinematics में सबसे पहले motion के बारे में सुटी करना है, motion के कितने segment के बारे में पढ़ना है, distance, displacement, speed, velocity and acceleration, फिर आज हम लोग ने distance जान लिया क्या होता है, displacement जान लिया क्या होता है, speed जाना क्या होता है और velocity जानने क्या होता है, इनके कितने parts हैं, यह हम टेस्ट मैं नेक्स्स वीडियो में हम एक्सलरेशन सी स्टाट तरेंगे और फिर आगे की तरफ हम भूम करना सुरू करेंगे और दीरे धीरे इस चैप्टर को हम आगे की तब कराएंगे और व्रकर करीं हैं और शैप्टर आगोब रहा हैं